नमस्कार, High Alert देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ प्राची पाराशर। हाथरस केस में आज दिन भर क्या हुआ है High Alert में आगे आपको दिखाएँगे, लेकिन अभी कुछ ऐसी तस्वीरें आपके सामने रखते हैं जिसके बाद आपकी भी आँखें गमगीन हो जाएँगी, क्योंकि चार दिन बाद पीड़ित परिवार ने अपनी बेटी की अस्थियाँ चुनी हैं और इस दौरान ABP की टीम परिवार के साथ मौजूद रही, परिवार के साथ तमाम संवेदनाएँ जताई, ढांढस बंधाया। और ये वो तस्वीरें हैं, देखिए ये वो भावुक पल है, क्योंकि वो बेटी जिसके अंतिम संस्कार का हक नहीं मिला परिवार को, परिवार लगातार बताता रहा कि उसके साथ ज्यादती पर ज्यादती हो रही है। और जब ABP Ganga ने ये खबर दिखाई कि अभी तक अस्थियाँ नहीं चुनी गई हैं, अभी तक जो फूल चुगने का काम होता है वो नहीं किया गया है, उसके बाद प्रशासन जागा और फिर जाकर आज परिवार ने अस्थियाँ चुनी हैं। देखिए दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। कल हमने ये तस्वीर दिखाई थी, ABP Ganga ने वो तस्वीर दिखाई थी जहाँ पर प्रशासन की संवेदनहीनता बयां हो रही थी, और आज की तस्वीरें हैं जब प्रशासन जागा है ABP Ganga पर खबर देखने के बाद और परिवार को फाइनली उनका हक मिला है, परिवार ने अपनी बेटी की अस्थियाँ चुनी हैं। तो ये वो कामकाज होता है जिसके बाद ये समझा जाता है कि मृतक की आत्मा को शांति मिल गई। अस्थियाँ विसर्जन के बाद ये भी नहीं हो पाई थी, चार दिन हो गए थे, बेटी की राख यूँ ही पड़ी हुई थी, परेशान था परिवार, रो रो कर गुहार लगा रहा था, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं था। परिवार की आवाज हमने प्रशासन तक पहुंचाई। कल हमने तस्वीर दिखाई थी संवेदनहीनता की, और आज की जो तस्वीरें हैं वो भी आपके सामने हैं। परिवार ने अपनी बेटी की अस्थियाँ आज चुन ली हैं और परिवार अस्थियाँ लेकर अपने घर चला गया है। परिवार की अगर माने तो परिवार लगातार कह रहा है कि उनको अपनी बेटी के लिए सिर्फ और सिर्फ इंसाफ चाहिए, क्योंकि ना सिर्फ बेटी के साथ ज्यादती हुई, दरिंदगी हुई, बल्कि उसके बाद जो कुछ हुआ वो और भी ज्यादा भयावह था, दुखद था। प्रशासन की संवेदनहीनता लगातार हर एक कदम पर उजागर होती रही। हालाँकि हमने खबर दिखाई, हम लगातार पीड़ित परिवार के साथ बने रहे, उसका नतीजा ये है कि आज आ, हाथरस की बेटी की जो अस्थियाँ हैं वो चुन ली गई हैं, परिवार ने अस्थियाँ चुन ली हैं और घर पर रवाना हो गए हैं, अपने घर की तरफ चले गए हैं। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। तो हाथरस की ये वो खबर जिसने पूरे देश को एक बार फिर से झकझोर दिया और पूरा देश मजबूर हो गया सड़कों पर आने के लिए, क्योंकि संवेदनहीनता की सारी हदें यहाँ पर पार कर दी गई थी।